हेलो बच्चों, newlight के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। और मैं विक्रम चक्रवर्ती आज आपके समक्ष लेकर के हाजिर हुआ हूं 10 का दम का सन। और प्यारे बच्चों, आज हम लोग का पेपर है all India NEET topic test series का। ये हमारा नौवां टेस्ट था जो कि 15 अक्टूबर 2023 को हमारी इंस्टीट्यूट की तरफ से ऑनलाइन ऑफलाइन मोड दोनों में ही कंडक्ट हुआ। पेपर काफी बढ़िया था, आप सबने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, इसके लिए आप सभी को विशेष रूप से धन्यवाद। और सबसे पहले पेपर को डिस्कस करने वाले हमारे सीनियर साथी मनीष सर और शैलेंद्र सर को विशेष रूप से धन्यवाद देना चाहूँगा, जिन्होंने पेपर का बहुत ही बेहतरीन एक्सप्लेन किया है। मैं जितना सोच करके पेपर बनाया था उससे कहीं ज़्यादा उन लोगों ने कुछ और नई बातें बताई, जिससे मुझे बहुत कुछ सीखने को मिली फर्दर पेपर्स मेकिंग में। तो thank you Manish sir, Shailendra sir, nice paper explain करने के लिए। और उसके बाद ये हमारे डायरेक्टर सर का लोगो मिशन neet 2024 आप देख सकते हैं बच्चों। और ये रहा आपका BIOLOGY की फीलिंग देता हुआ है कि एक आपका स्लाइड आप लोगों के लिए रिप्रेजेंटेशन। और ये आप देख सकते हैं 10 का दम का सेशन। और ये रहा आपके सामने पहला question. In, in Platyhelminthes, specialized cells called flame cells help in osmoregulation and excretion. ठीक, और इन प्लेटी, अब देखिए कुछ नहीं, ये बात तो बिल्कुल सही है कि भाई ऑस्मोरेगुलेशन के लिए होता है, और फ्लेम सेल का ही दूसरा नाम कुछ किताबों में सोलेनोसाइट्स है, तो ये तो ठीक है। लेकिन प्लेटीहेलमिन्थीज जो फर्टिलाइजेशन है वो इंटरनल है। ये क्वेश्चन गलत इसलिए हुआ है क्योंकि आप लोग जल्दी में पढ़ गए, आप लोगों को दिमाग में नहीं आया। और यहाँ पे फ्यू नहीं, मेनी लार्वल स्टेज होते हैं, यहाँ एक लार्वा नहीं बनता, लार्वा का कई सीक्वेंस बनता है, ये बात याद रखिएगा। ठीक, तो ये इंटरनल और मेनी लार्वल स्टेज आपकी बुक की लाइन थी, आपको याद होना चाहिए था। तो बहुत से बच्चे जल्दी जल्दी में पकड़ नहीं पाए, तो ये पहला सही है, दूसरा गलत है, ये पहला सही दूसरा गलत, और ये आंसर हमें सेकंड दिख रहा है। अब देखिए इन कोनीफर्स द निडल, कोनीफर्स के प्लांट का नाम होता है पाइनस। ये बहुत ही जीरोफिटिक कंडीशन में पाए जाते हैं जहां पानी बहुत ही कम होता है, मतलब ठंडे जगहों पर। ये लाइक लीव्स इनकी सरफेस नहीं भाई। अब देखिए सिंपल सी बात, ये एक पत्ती है, ठीक है, ये मैंने ऐसे बनाया, प्रैक्टिस करके आया हूं इसलिए बना पाया हूं, इसलिए कहते हैं प्रैक्टिस इज मोर परफेक्ट। अब मैं इसको इस तरह से बना रहा हूं, मान लो ऐसे, तो आप देख सकते हैं ये मैं नीडल लाइक बना दिया। आपको पता है कि यहाँ पर स्टोमेटा होते हैं जो पूरे लीफ पर डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, ठीक, that is evaporation of aerial part, इसी को आप ट्रांसपायरेशन कहते हो। और ट्रांसपायरेशन से पानी का लॉस होता है। तो जब सरफेस एरिया कम हुआ है तो डिस्ट्रीब्यूशन जो हो गया है वो स्टोमेटा कम हो गया, मतलब पहले जितना ट्रांसपिरेशन होता था अब उतना ट्रांसपिरेशन नहीं होगा। इसका मतलब वाटर का लॉस कम होगा, वाटर प्लांट में कंजर्व करेगा, दैट इज जीरोफिटिक एडाप्टेशन। तो ये जीरोफिटिक एडाप्टेशन है कि इनकी लीफ नीडल लाइक हो जाती है, जो कि कई, अ, ईयर्स तक परसिस्ट करती है और सरफेस एरिया को घटाती है। ऐसे समझिए कि आप जब कपड़े फैलाने सुखाने के लिए धुलने के बाद छत पे जाते हैं तो उसे आप फैला के डालते हो, अगर आप मोड़ के रखो जल्दी नहीं सूखता है, या अगर आप रुमाल को फैला के छोड़ दो उड़, क्यों? इवापोरेशन सरफेस एरिया की प्रॉपर्टी होती है, और transpiration is also type of evaporation.
तो ये एक एडाप्टेशन था, जीरोफिटिक एडाप्टेशन, ठीक। और इस तो इन साइकस में पिनेट लाइफ लीफ परसिस्ट फ्यूअर सही है, और यहाँ पर ये इंक्रीज नहीं रिड्यूस होना चाहिए, रिड्यूस या डिक्रीज जो भी लिखा होता, ठीक। तो ये पहला गलत दूसरा सही, अब पहला गलत दूसरा सही, दैट इज थर्ड ऑप्शन। अब देखिए आपको मालूम है एक होता है पीएमसी, इसी को आप एमएमसी, और एक होता और एमएमसी, ये मेगास्पोर, मेगास्पोर मदर सेल और ये माइक्रोस्पोर मदर सेल, और इसी को आप पॉलन मदर सेल कहते हो। इसमें हुआ मियोसिस से बने आपके स्पोर, चार माइक्रोस्पोर, और इससे ही बना चार मेगास्पोर। मेजॉरिटी ऑफ एंजियोस्पर्म में ये तीन खत्म हो जाते हैं, एक हो जाता है क्या, फंक्शनल मेगास्पोर, ठीक। लेकिन ये सभी के सभी क्या हैं, हेप्लॉइड है, because these are product of meiosis, और ये भी हेप्लॉइड है। तो इससे एक बात तो समझ में आएगी, चाहे फंक्शनल मेगास्पोर होता और चाहे आपका मेगास्पोर होता, दोनों के दोनों हेप्लॉइड होते, ठीक। तो इसका मतलब मेगास्पोर हमें हेप्लॉइड मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए ये दो हमें आंसर दिख रहा है। फिर देखिए पॉलन ग्रेन, अब यही माइक्रोस्पोर आगे चल के बनेगा पॉलन ग्रेन, तो जाहिर सी बात है ये भी हेप्लॉइड होगा, और हेप्लॉइड के अंदर हेप्लॉइड सेल होगी। जनरेटिव सेल और वेजिटेटिव सेल जो होते हैं पॉलन ग्रेन में पाए जाते हैं, तो ये भी हेप्लॉइड हो गए। अब देखिए इसके अलावा हमें कोई ऑप्शन दिख ही नहीं रहा है, तो आंसर फर्स्ट। और एंटीपोडल आपको पता है कि ये एक फंक्शन होकर के तीन माइटोसिस डिवीजन के थ्रू क्या बनाता है, embryo sac. Embryo sac female gametophyte को रिप्रेजेंट करता है एंजियोस्पर्म में, और उसमें पाए जाने वाले सभी सेल्स जो होते हैं वो हेप्लॉइड होते हैं। उन्हीं सेल में से एक एंटीपोडल सेल है। इसके अलावा synergid, egg cell, polar nuclei, ये चार दो तीन सेल और भी होते हैं, सबके सब हेप्लॉइड होते हैं, तो ये भी हेप्लॉइड हो गया। आंसर विल बी फर्स्ट। आप देखिए in gymnosperm roots are generally adventitious नहीं है भाई, ये टैप रूट्स है। ये भी बुक की लाइन थी। ताज्जुब की बात है कि आप लोग को बुक की लाइन नहीं याद है और आप लोग अब तक इस भ्रम में जी रहे हो, सर हमने एनसीईआरटी बहुत पढ़ ली है। बात को समझिए बच्चों, आप कितना अच्छा पढ़ रहे हैं, कितना खराब पढ़ रहे हैं, कम अच्छा पढ़ रहे हैं, कम खराब पढ़ रहे हैं, ये चीजें तभी तय होंगी जब उसकी परीक्षाएं होंगी। बात को समझिए, कई प्रकार के मिलावटी सोना, खरा सोना, 20 कैरेट 22 कैरेट का सोना लगातार आपके सामने सैंपल पर हो बच्चों, तो ये कौन निश्चित करेगा कि कौन सा सोना सही है? वो है उसके आग का तपना, उसकी परीक्षाएं। बात को समझिए, पेपर अपने आप में एक आपका परीक्षा होती है कि हाँ वाकई में कितना आपको याद है, कितना आपको तैयार है और कितनी तैयारी आपकी एक्यूरेट है। बहुत से सवाल इसलिए गलत हुए वो एक्यूरेसी की वजह से। अब देखिए बुक की लाइन आपको याद नहीं है और ये बुक की लाइन ही थी, बात को समझिए, ये साफ साफ आपकी बुक में लिखा हुआ है कि जनरली क्या होता है, ये आपका टैप रूट होता है, ठीक। तो ये तो गलत है। जिम्नोस्पर्म इंक्लूड मीडियम साइज, ये तो बुक की लाइन है कि इनके पौधे हर ज्यादा नहीं होते, ये श्रब होते हैं, झाड़ियां होती हैं, छोटे पौधे बड़े पौधे होते हैं। तो पहला गलत है, दूसरा सही है, दैट इज थर्ड ऑप्शन।
अब देखिए single opening for mouth and anus, ये तो आपको पता है कि पहले टाइम फर्स्ट टाइम माउथ का जो टर्म लगा वो प्लेटी हेलमिन्थीज में लगा है। अब देखिए पोरीफेरा में जो ओसिया होता है बच्चों, ओसिया वो माउथ की तरह वर्क करता है, माउथ की तरह वर्क करता है, लेकिन ये इटसेल्फ माउथ नहीं है। और जो इसका ऑस्कुलम होता है वो एनस की तरह वर्क करता है, लेकिन ये इटसेल्फ एनस नहीं है। तो माउथ और एनस का टर्म है नहीं, वर्क करता है, पहली बात, इसलिए ये इसका ऑप्शन नहीं है। और फर्स्ट सिंगल ओपनिंग इसमें होती है डबल ओपनिंग, और पहली टाइम फर्स्ट टाइम एनस जो आया, फर्स्ट टाइम एनस वो एस्केहेलमिन्थीज में आया। और इसी बात पर इनके डाइजेस्टिव सिस्टम का नाम दिया गया है complete digestive system, incomplete digestive. अगर सिर्फ सिंगल ओपनिंग माउथ और एनस के लिए है तो बोलते हैं क्या, इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम, ठीक। और इसके लिए है कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम का टर्म, ये आपकी बुक पे दिया हुआ है, ठीक, इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम। तो ये बात याद रखिए, बहुत सारे लोग किताबों में लिखा सेवरल माउथ सिंगल एनस, तो कौन सा पोरीफेरा, लेकिन वो माउथ की तरह वर्क करता है, इटसेल्फ माउथ नहीं है। एनस की तरह वर्क करता है, लेकिन ये इटसेल्फ क्या है, एनस नहीं है भाई। सेकेंड ऑप्शन। अब देखिए इस पेपर में ज्यादातर सवाल डायग्राम के थे। डायग्राम के सवाल मैंने इसलिए दिए कि डायग्राम आपको इसी बहाने तैयार हो और डायग्राम में छुपे हुए जानकारियां भी आपको पता हो, ठीक। अब देखिए ये डायग्राम क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, टी आर एन ए का, टी आर एन ए के एंटीकोडॉन के साथ एम आर एन ए के कोडॉन, एम आर एन ए के कोडॉन का रिलेशन शो कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है एंटीकोडॉन और कोडॉन का। अब सिंपल सी बात है, बुक में आपके क्या दिया हुआ है, सेरिन, ये क्या दिया हुआ है, टायरोसिन, ठीक। और देखिए अब सिंपल इतनी तो आपको सेंस ऑफ ह्यूमर है कि ये एंटीकोडॉन है तो जस्ट कॉम्प्लीमेंट्री ये होएगा, ठीक, जाहिर सी बात है। अब देखिए यू सी ए, अब यू को मैं अगर कॉम्प्लीमेंट करूंगा तो क्या लिखूंगा, ए, सी को कॉम्प्लीमेंट करूंगा तो जी, और ए को करूंगा तो यू, ये आ गया। अब ए को कॉम्प्लीमेंट करूं तो यू, यू से ए, जी से सी। अब ये हमारा डी ओ सी। अब देखिए सी क्या दिया हुआ, ए जी जी, ये तो गलत है। डी दिया यू ए जी, ये भी गलत है, पहली बात। अब ए क्या होना चाहिए, सेरिन, ये गलत है। अब हमारा चौथा ऑप्शन दिख रहा है tyrosine, that is fourth option, ठीक। तो डायग्राम आपको याद होना चाहिए था और आप देख सकते हैं तकरीबन 700 बच्चों ने इस सवाल को गलत किया है, ठीक। अब देखिए चार डायग्राम आपको दिए गए, ये क्वेश्चन सेक्स डिटर्मिनेशन से संबंधित है। सेक्स डिटर्मिनेशन कि कौन सेक्स को डिटरमाइन करता है, मेल भी डिसाइड कर सकता है, फीमेल भी डिसाइड कर सकता है, डिपेंड करता है कि कौन हेटेरोगैमेटिक है। अब देखिए यहां पर ये मेल ड्रोसोफिला है, ठीक, और ये फीमेल ड्रोसोफिला है। सर दिखने में दोनों एक ही तरह के नहीं, साइज का अंतर है, और ये सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म को क्लियरली रिप्रेजेंट करते हैं। ये फीमेल जो होती है वो लार्ज होती है और फीमेल मेल जो होता है वो स्मॉल होता है। इसी बात पे मेल फीमेल को आप डिस्टिंग्विश कर रहे हो। और ये सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म, तो फीमेल में एक्स एक्स होता है, ये सही है, मेल में एक्स वाई, ये भी सही है। ठीक, दो तो हमें सही दिख गए। अब देखिए ये क्या है, ये चिकन है, दैट इज मेल, और ये हेन है, दैट इज फीमेल। इसका मतलब आप देखिए यहाँ पर इसको फीमेल बताया गया है तो ये गलत, यहाँ इसको मेल बताया गया ये गलत। अब यहाँ पर जो होता है बच्चों फीमेल में, बर्ड के केस में जो फीमेल होती है वो हेटेरोगैमेटिक होती है, दैट इज जेड डब्ल्यू, और ये मेल होता है जेड जेड, तो जेड जेड से भी गलत है, ठीक, और इसको जेड डब्ल्यू होना चाहिए, तो ये दोनों गलत हैं। दो सही दो गलत, तो आपसे पूछा गया था क्या चीज सही, दैट इज टू थर्ड ऑप्शन। तो डायग्राम को सबसे पहले आइडेंटिफाई करना था बच्चों, और उसके बाद आपको बताना था कि इसमें किस प्रकार का सेक्स कॉम्प्लीमेंट है। तो ये क्वेश्चन सेक्स डिटर्मिनेशन का है कि हमेशा मेल ही डिसाइड नहीं करता है सेक्स ऑफ द प्रोजनी। अब देखिए ये डायग्राम आपकी, ये डायग्राम, ये क्वेश्चन गलत होने की वजह ये थी बच्चों कि जहां ये डायग्राम दिया हुआ उसके नीचे होमोलोगस आर्गन लिखा है, और जितना बुक में लिखा रहता केवल उतना ही आपका सेंस ऑफ ह्यूमर काम करता है। और इसी वीकनेस का, इसी कमी को बताने के लिए मैंने ये सवाल दिया है और इसके ऑप्शन सेट किए। आपको इनकरेक्ट पूछा गया है। मैं मानता हूं कि ये होमोलोगस आर्गन को रिप्रेजेंट कर रहा है, और होमोलोगस आर्गन, और ये क्या है, ये थॉर्न है जो कि एक स्टेम मॉडिफिकेशन है, और ये है टेंड्रिल, क्या है भाई, टेंड्रिल, जो कि स्टेम मॉडिफिकेशन है। अब कमाल की बात, अगर यहां पर हमने आ, आपका मटर का पौधा रखा होता तो वहां पर टेंड्रिल जो होता वो लीफ का मॉडिफिकेशन होता, तब ये होमोलोगस नहीं आता। बात को समझिए, टेंड्रिल दोनों चीज के मॉडिफिकेशन हो सकते हैं, या तो लीफ के मॉडिफिकेशन हो सकते हैं, स्टेम के मॉडिफिकेशन होते हैं, लेकिन स्पाइन जो आपके ओपनसिया में है वो आपका लीफ का मॉडिफिकेशन, और यहाँ पर जो थॉर्न कांटा दिख रहा है सिट्रस में या बबूल में आप कह सकते हैं, वो स्टेम के मॉडिफिकेशन होते हैं, इसलिए यहाँ पर अलग अलग नाम दिया गया है, बट टेंड्रिल दोनों के लिए कॉमन बात है। तो ये स्टेम मॉडिफिकेशन, ये स्टेम मॉडिफिकेशन, सेम चीज का मॉडिफिकेशन, स्टेम मॉडिफिकेशन सही है। अब जब होमोलोगस आर्गन जो होते हैं वो डाइवर्जेंट इवोल्यूशन को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक। अब एनालोगस तो ये होगा नहीं, जबकि दोनों सेम चीजें हैं, तो ये हो गया थर्ड ऑप्शन। तो बच्चों एक तो आपने इनकरेक्ट नहीं पढ़ा पहली बात, और दूसरा आपके दिमाग में जहां ये डायग्राम बना है वहां सिर्फ होमोलोगस आर्गन ही लिखा है, तो आपके दिमाग में सिर्फ वही था, और आप लोग की आदत है जो दिखता वही आंसर लगा देते हैं। हमेशा आपको भले ही सब आ रहा हो, चारों ऑप्शन पढ़ेंगे, करेक्ट इनकरेक्ट देखेंगे, उसके बाद आप जस्टिफाई करेंगे कि आपका आंसर। ध्यान से देखिए मैं क्या कह रहा हूं, टेंड्रिल, आपका टेंड्रिल जो है वो स्टेम और लीफ दोनों का मॉडिफिकेशन है। अब इनके एग्जांपल मॉर्फोलॉजी में आपके दिए हुए हैं कि टेंड्रिल का आपका पी दिया है मटर, और जो टेंड्रिल स्टेम का मॉडिफिकेशन ग्रेप वाइन, कुकुम्बर और पंपकिन और कुकुरबिटा यहाँ दिया हुआ है, ठीक, दैट इज थर्ड ऑप्शन।
अब देखिए in which group of animal claspers are present, ये एक स्ट्रक्चर होता है जो मेल को फीमेल से डिस्टिंग्विश करता है, दैट इज कॉन्ट्रैक्ट। ये आपकी बुक की लाइन थी, एम्फीबिया में नहीं होते। यहाँ पर कॉपुलेटरी पैड होता है मेल में, ठीक है, कॉपुलेटरी पैड फोर लिम्ब पर होता है, ऑस्ट्रिक्थीज में ऐसा कुछ नहीं होता। Third option. How many members of plant kingdom have developed antheridia, इस तरह के क्वेश्चन जब आपको दिए जाएंगे बच्चों NEET में ये फॉर्मेट है आता है, आपको एक कैरेक्टर दिया जाएगा और फिर उसके कुछ एग्जाम्पल्स दिए जाएंगे, ठीक। अब सबसे पहला काम वो देखो बच्चों कि जो कैरेक्टर आपका पूछा गया है वो किस टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में, या तो प्लांट ग्रुप हो सकता है, कोई क्लास हो सकता है, कोई सब क्लास हो सकता है, कोई फाइलम हो सकता है, कोई किंगडम हो सकता है, ठीक। सबसे पहला काम कैरेक्टर को पकड़िए और जस्ट रिलेट करिए कि ये किस टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में पूछा जाता है, ठीक। अब एंथ्रीडिया पूछा गया, अब देखिए एंथ्रीडिया क्या है, मेल सेक्स ऑर्गन है, इतना तो आपको पता है, that is male sex organ किसमें, ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट्स, ये दो ग्रुप हो गए। और ऐसे ही होता है एक आर्चिगोनिया, ये फीमेल सेक्स ऑर्गन है। क्या है फीमेल सेक्स ऑर्गन, तो ये ब्रायोफाइट्स में है, ये टेरिडोफाइट्स में है, ठीक, और ये जिम्नोस्पर्म में है, ठीक। लेकिन कुछ जिम्नोस्पर्म होते हैं जिसमें ये एब्सेंट होता है, लेकिन मेजॉरिटी में होता है। और उसके एग्जाम्पल है क्या, नीटम, वेलविसिया, इफेड्रा, ठीक है, नीटम, वेलविसिया, इफेड्रा, ये कुछ जिम्नोस्पर्म जिसमें ये एब्सेंट है और इसमें वेसल्स भी पाया जाता है। ये एडवांस जिम्नोस्पर्म है भाई, और ये just closest approach to angiosperm. तो आर्चिगोनिया जो है, इसका मतलब एंथ्रीडिया में आर्चिगोनिया हमारा नहीं है। अब इसमें देखो सिट्रस क्या है, आर्ची जिम्नोस्पर्म है, तो ये नहीं होगा, सिकोया जिम्नो ये नहीं होगा, जिंगो नहीं होगा। अब एडिएंटम देखिए वॉकिंग फ्रॉम टेरिडोफाइट्स है, साइलोटम फर्न है, टेरिडोफाइट्स, ये भी टेरिडोफाइट, ये ब्रायोफाइट, ये ब्रायोफाइट और ये ब्रायोफाइट। इसका मतलब हमें एक दो तीन तीन छः, हमें छः ये आंसर दिख रहा है, फोर्थ आंसर, ठीक है बच्चों। तो इस तरह के क्वेश्चंस को करने के लिए सबसे बढ़िया चीज आपके ये है कि जो कैरेक्टर आपका पूछा गया है सबसे पहले आप उस कैरेक्टर को दिमाग में सेट करिए। जैसे मैंने लिखा एंथ्रीडिया, तो ब्रायोफाइट टेरिडोफाइट में होता है, ठीक, तो हम सिर्फ ब्रायो टेरिडो के एग्जाम्पल छांट लेंगे। हो सकता है एक नंबर ऑफ कैरेक्टर्स कुछ बदल दी, अगली बार आर्चिगोनिया पूछा गया होता तो फिर ये तीनों आते तो आंसर नौ आता। बात को समझिए, अगली बार आर्चिगोनिया पूछा जाएगा तो आंसर नौ आएगा। अगर आपसे एम्ब्रियो पूछा जाता तो भी आंसर नौ आता, वेस्कुलर टिश्यू पूछा जाता तो आंसर आपका छह आता, क्यों, ब्रायोफाइटा मैदान से बाहर हो जाता। तो क्या पूछा जा रहा है कैरेक्टर वो सोचिए, किस टेक्सोनॉमिक कैटेगरी को में भी ये फाइलम हो सकता है, किंगडम हो सकता है, कोई सब फाइलम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, और उसके कौन कौन से एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, तब आप इस तरह से रिलेट करेंगे। आप एग्जाम्पल से पीछे नहीं जाएंगे, आप कैरेक्टर को उस टेक्सोनॉमिक कैटेगरी रिलेट करेंगे। और उसके बाद आप देख सकते हैं ये ब्रायोफाइट में है और, और टेरिडोफाइट्स में ये आप देख सकते हैं, और उसके बाद ये ब्रायोफाइटा में टेरिडोफाइटा जिम्नो, और कुछ ऐसे जिम्नोस्पर्म, हाँ एक्सेप्शंस भी साथ में आपको पता होने चाहिए क्योंकि यहाँ पर एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं। मान लीजिए नीटम वेलविसिया इफेड्रा होता तो आर्चिगोनिया इसमें होती, तो फिर यहाँ पर आपका आंसर आता।
9 राइट। इसलिए सबसे बड़ी चीज़ आपके एग्जाम्पल्स तैयार होने चाहिए और आपके वो तैयार होने चाहिए, ठीक। तो बच्चों <laughs> सेशन यहीं से खत्म हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। और सबसे बड़ी बात, टेस्ट जिस दिन हो कोशिश करिए कि 24 घंटे में पेपर आपका पूरा हो जाए। बिल्कुल परेशान मत होइए, केवल एक लक्ष्य एक उद्देश्य बनाइए कि इस पेपर को हमें 24 घंटे में बायो तो पूरा कर ही लेना है, हार्डली 1 से 2 दिन लग जाए कोई बात नहीं, ठीक। पेपर पूरा कर लीजिए, पेपर ही आपका एकमात्र आधार है। अब ये सवाल आपका गलत हुआ तो आज आपका एक कंसेप्ट मजबूत हो गया कि हाँ भाई एंथ्रीडिया जिम्नोस्पर्म में नहीं है, हाँ आर्चिगोनिया को जिम्नोस्पर्म, यही इन्फॉर्मेशन धीरे धीरे आपके अलग अलग पेपर्स में टेस्ट सीरीज के माध्यम से आपको दी जाएंगी, ठीक है। आप देखिए आज कई को क्वेश्चन आप डायग्राम भी ठीक से आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं और आपको लग रहा है कि आपकी तैयारी अच्छी चल रही है, तो अपने भ्रम से नहीं, टेस्ट से बिल्कुल भागिए। आपकी परीक्षाएं आपको तय कराती हैं कि आप कितना मजबूत हैं, कितने सशक्त हैं, कितने समर्पित हैं अपने टेस्ट के लिए, पहली बात। और बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं अरे कोई बात नहीं यार, टेस्ट तो पूरे साल भर भी होना है। कुछ बच्चों, अब जो बच्चे लापरवाह टाइप के हैं उनका तो कुछ कह नहीं सकते, कुछ कुछ बच्चों गलत हुआ सर कोई बात नहीं, ऐसे सवाल तो मैं कई बार लगा चुका हूँ, इस बार सिली मिस्टेक से मेरा गलत हो गया, अगली बार मैं ऐसा कर दूंगा, ठीक। अब कुछ बच्चे जिनका नंबर कम घट गया तो वो बड़े रो रहे हैं, सर देखिए मुझे प्राइज नहीं मिला, मैं तो ये सोच के गया था, मेरी रैंक घट गई। तो बात को समझिए, अगली बार जब फिर घट जाएगा तो फिर और परेशान हो जाएंगे। तो बच्चों सिर्फ एक बात अच्छी तरह समझ लो, इस सवाल से जो भी गलतियां मैंने की उससे सीखने का यही एक वक्त है, यही पल है कि इस सवाल से जो मैंने सीखा। अभी मेरा सेशन अगर आप लोग बाई देख रहे हो या देखेंगे तो तुरंत तत्काल कॉपी में जहां आपने टेस्ट सीरीज की एक कॉपी बनाई है, हर टेस्ट सीरीज की एक एक कॉपी बना लीजिए, NEET की, एफ एस टी की, एस बी टी एस, जो भी आप दे रहे हो, और उस क्वेश्चन के बगल में जब आप सॉल्व करिए अपने कॉपी में लिखिए कि हाँ आंसर दिया, तो यहाँ से पहले आपने कॉन्सेप्ट मजबूत किया। अब आगे भविष्य में हम कोई भी एग्जाम्पल दें, यहाँ पर एग्जाम्पल भले बदल जाए, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नो एंजियो में ये चीज़ नहीं है। तो पहले अपने कंसेप्ट मजबूत करिए, एग्जाम्पल्स तो आप याद कर ही लेंगे, बात को समझिए। दूसरी चीज़, इसलिए ये मत सोचिए भविष्य में हमारे छः महीना हम बहुत अच्छा करके दिखा देंगे, अरे हम तो ये कर देंगे, ऐसी बात नहीं। और जिन बच्चों का बीत गया पेपर तो बच्चे रो रहे हैं, तो एक बात समझ लीजिए बच्चों, जीवन ना अतीत में है ना भविष्य में है, जीवन इस पल का नाम है। इस सवाल से जो मैंने सीखा उसे बेहतर बनाने का, उसे अपने जीवन में इम्प्लीमेंट करने का यही एक पल है। बात को एक बात जीवन में अपने आप को समझ लीजिए, ना भविष्य आप देख सकते हैं ना भविष्य लिख सकते हैं, केवल फ्यूचर का आप स्वागत कर सकते हैं जो आज आपने वर्तमान में किया है। क्योंकि जीवन ना तो अतीत में है, जीवन ना भविष्य में है, जीवन इस पल का नाम है, ठीक है। Okay, thank you for watching the video, bye bye.